Good morning students. पिछले क्लास में हम लोग पढ़े थे एन फैक्टर। हम लोग एन फैक्टर जान गए, नॉर्मेलिटी जान गए। अब आगे हम लोग जा रहे हैं पढ़ने Law of equivalence. और Law of equivalence क्या होता है कि ग्राम इक्विवेलेंट रिएक्टेंट या प्रोडक्ट के बराबर होते हैं। आइए जरा समझिए मैं क्या करना चाह रहा हूं। जैसे पहले के क्लास में अगर मैं कहता ए और बी मिलके सी और डी बना रहे हैं, पहले माने मोल वन में, तो अगर मैं कहता कि भाई ये है इतना मोल या इतना ग्राम, तो आप कहते सर पहले तो बैलेंस करिए, यहाँ 2 है, यहाँ 3 है, यहाँ 4 है, 5 है, क्या है, पहले तो बैलेंस करिए, फिर मैं न्यूमेरिकल्स कर पाऊंगा कि 2 मोल ए से 4 मोल बी, तो 1 मोल से इतना, और इस तरह से। लेकिन ये जो है Law of equivalence, ये बड़ा आसान कर देता है। ये क्या कहता है, इसके जितने ग्राम इक्विवेलेंट होंगे इक्वल टू इसके भी उतने ही ग्राम इक्विवेलेंट रिएक्शन करेंगे, और इसके भी उतने ही, और इसके भी उतने ही। इसका जरा मतलब जानिए। देखिए ग्राम इक्विवेलेंट का हम लोगों ने फॉर्मूला पढ़ा था। ग्राम इक्विवेलेंट क्या पढ़ा था, एक तो W by E mass by equivalent, एक N into V, याद आ रहा है, नॉर्मेलिटी इंटू वॉल्यूम, और एक N factor into mole. तो तीन फॉर्मूला था हमारा ग्राम इक्विवेलेंट का। तो होता क्या है, अगर मुझे ऐसा कोई आए क्वेश्चन, तो हम लोग करेंगे क्या, सबके ग्राम इक्विवेलेंट आपस में बराबर कर देंगे। मान लीजिए ये A है, तो मैं लिख रहा हूं WA by EA, इसको लिखूंगा WB by EB, और इसको WC by EC या WD by ED। या अगर NAVA ऐसे लिख दीजिए, NAVA, NBVB, NCVC या NDVD। या एक और फॉर्मूला है N factor, तो आप कह सकते हैं NANA, NANA नाना नहीं है, ये क्या है, N factor है, और ये मोल है, NB NB, NC NC और ND ND। ठीक है। तो अब जरा देखिए, ये सब आपस में, ये इसके बराबर, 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 वो इसके बराबर, सब सबके बराबर होंगे। इसमें खास बात यही है, और वो भी इस पे बैलेंस भी करने की जरूरत नहीं है, वैसे ही बराबर होंगे सबके सब।
इसी को कहते हैं Law of equivalence. तो आप Law of equivalence ध्यान से सुन लीजिए। कोई भी न्यूमेरिकल्स आता है तो उस न्यूमेरिकल्स का सबसे पहले आप इक्वेशन लिखेंगे। इक्वेशन लिखने के बाद बैलेंस करने की भी जरूरत नहीं है, लेकिन इक्वेशन लिखने के बाद आपको क्या करना है, ग्राम इक्विवेलेंट तो निकालना ही होगा। और ग्राम इक्विवेलेंट निकालने के इतने तरीके हैं, सबके ग्राम इक्विवेलेंट आपस में बराबर होंगे। आ रहा है मेरी बात समझ में? अब देखिए, अच्छा आपस में बराबर होंगे का क्या मतलब, जरा एक और चीज देखिए, यहां तक तो समझ गए, मैं इसको इरेज करता हूं। बराबर का मतलब ये नहीं होता है कि मैं कहूं कि इसका 6 ग्राम इक्विवेलेंट हमने रिएक्शन में लिया और इसका 4 ग्राम इक्विवेलेंट हमने रिएक्शन में लिया, तो ये नहीं कि सर इसका 6 तो इसका 6 कैसे रिएक्शन करेगा, आप तो कहते बराबर। बराबर माने जो कम रहेगा वही हो जाएगा लिमिटिंग रिएजेंट, जो कम होगा वो लिमिटिंग रिएजेंट हो जाएगा, यानी इसका 2 ग्राम इक्विवेलेंट बच जाएगा, इसका कुछ नहीं बचेगा, इसका 4 ग्राम इक्विवेलेंट रिएक्शन कर लेगा, इसका भी 4 ग्राम इक्विवेलेंट बनेगा और इसका भी 4 ग्राम इक्विवेलेंट ही बनेगा। तो ये ध्यान रखना। अच्छा, एक और चीज इसके अलावा, और ये दोनों अगर आप जान गए और थोड़ा बहुत आप समझ गए कि किसका ऑक्सीडेशन किसमें होता है, किसका रिडक्शन किसमें होता है, तो फिर सारे क्वेश्चन धीरे धीरे आपके लिए आसान हो जाएंगे। जैसे अगर मान लीजिए ये है A B C D, और मैं क्या कह रहा हूं कि ए जो है वो तो बी से रिएक्शन कर रहा है और ए सी से भी रिएक्शन कर रहा है, लेकिन बी और सी आपस में रिएक्शन नहीं करते। जरा ध्यान से सुनिएगा मैं क्या कहना चाह रहा हूं। ए और बी आपस में रिएक्शन कर रहे हैं, ए और सी भी आपस में रिएक्शन कर रहे हैं, लेकिन बी और सी आपस में रिएक्शन नहीं करते। तो इस कंडीशन में अगर आप लिखते हैं कि gram equivalent of A equal to gram equivalent of B equal to gram equivalent of C और ग्राम इक्विवेलेंट ऑफ डी, तो गलत है, ये नहीं कर सकते। क्योंकि आप पढ़े तो यही है, इधर इसका बराबर इसका बराबर, लेकिन नहीं कर सकते। आप क्या लिखेंगे, ये अभी हमने क्या कहा, ए बी से भी रिएक्शन कर रहा है, सी से भी रिएक्शन कर रहा है, तो आप क्या लिखेंगे, ग्राम इक्विवेलेंट ऑफ ए बराबर gram equivalent of B plus gram equivalent of C. ध्यान से सुनिएगा, ग्राम इक्विवेलेंट ऑफ ए बराबर, ये दोनों से रिएक्शन कर रहा है ना, दोनों मिलके इससे रिएक्शन कर रहा है, और तब लिखेंगे ग्राम इक्विवेलेंट ऑफ बी।
तो जो ये छोटा सा चीज समझ जाता है उसके लिए न्यूमेरिकल्स आसान हो जाता है। तो ये आपको समझना होगा, अगर ये इन दोनों से रिएक्शन कर रहा है, लेकिन ये दोनों, जैसे कोई एग्जांपल हो सकता है, मान लीजिए मैं कहूं आपसे एक एग्जांपल में कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, अभी मैं एक न्यूमेरिकल्स भी करा दे रहा हूं, और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में हमने क्या किया कि H2C2O4 डाल दिया और NaHC2O4 डाल दिया, ठीक है, और तब इससे बना कुछ भी बना। अभी हम CO2 और वगैरह देखेंगे। अब इसमें क्या है देखिए जरा, ये किस नेचर का है, इसके पास H है, एसिडिक, ये भी कैसा है, H देगा, एसिडिक, तो ये दोनों आपस में रिएक्शन नहीं करेंगे, लेकिन CaOH COOH दोनों से रिएक्शन करेगा, इससे भी करेगा और इससे भी करेगा। अरे समझ में? तो मतलब हम क्या लिखेंगे, इसका ग्राम इक्विवेलेंट बराबर इसका प्लस इसका, अब फिर equal to gram equivalent of product. तो यही है हमारा Law of equivalence. अब आइए, इसके पहले कि इस पे न्यूमेरिकल्स हम लोग करें, अभी तो आज न्यूमेरिकल्स ही टॉपिक है, थोड़ा सा और एक दो चीज जान लीजिए, और वो ये कि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट करते क्या हैं। तो आपको पता है कि कोई भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, कोई भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जो है वो क्या करेगा, दूसरे को ऑक्सीडाइज करेगा। और हम आपको तमाम ऑक्सीडाइजिंग एजेंट बता चुके हैं, K2Cr2O7, K2CrO4, KMnO4, H2O2, है ना, तमाम देख चुके हैं हम लोग। तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या करता है, कुछ कुछ चीजें आपको ध्यान रखना होगा। जैसे वो अस को इक में कन्वर्ट कर देता है, अस को इक में। इसका क्या मतलब हुआ, आप जानते हैं कि अगर ऑक्सीडेशन स्टेट कम है तो उसको अस कहते हैं उस केटायन को, और अगर ज्यादा है तो इक कहते हैं। यानी इसको हम क्या बोलते हैं, क्यूप्रस, इसको क्या बोलते हैं, क्यूप्रिक। तो करेगा क्या, क्यूप्रस को क्यूप्रिक में कन्वर्ट कर देगा, यानी इसको ऑक्सीडाइज कर देगा। कौन, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। तो आपको ये थोड़ा बड़ा चीज जानना होगा कि ये क्यूप्रस को क्यूप्रिक में कर देगा, प्लम्बस को प्लम्बिक में कर देगा, स्टेनस को स्टेनिक में कर देगा, फेरस को फेरिक में कर देगा, है ना। तो आपको कुछ कुछ चीजें ये याद रखनी होगी कि वो मर्क्यूरस को मर्क्यूरिक में कर देगा, है ना। तो किसी भी अस को इक में कन्वर्ट कर देगा, ठीक। अब कन्वर्ट कर देगा, इसका जरा मतलब समझिए मैं क्या कहना चाह रहा हूं। जैसे यहाँ FeO oxidation state आप निकालेंगे, जैसे मान लीजिए मैं कह रहा हूं FeCl2 FeCl3 में कन्वर्ट हुआ, तो आप समझ रहे हैं ना कि फेरस 2+ 3+ में कन्वर्ट हुआ। तो ये समझना है, अगर FeO है या FeS Fe2O3 में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये सब थोड़ा बहुत आपको ध्यान रखना होगा। FeSO4 जो है वो Fe2SO4 whole thrice में कन्वर्ट। ये नहीं कि आपको डायरेक्ट ऐसे देगा, लेकिन आप थोड़ा बहुत समझ जाएंगे, ठीक है। तो एक तो पहली बात क्या होगी कि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट आएगा तो क्या करेगा, कैटायन में जो अस हैं उनको इक में कन्वर्ट कर देगा, अस को इक में। दूसरा क्या करेगा, एनायन में आइट को 8 में, इसको मैं मिटा दे रहा हूं, आइट को क्या करेगा बच्चों, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट 8 में कन्वर्ट कर देगा। अब ये क्या है, आइट इसमें कन्वर्ट कर रहा है 8। जैसे ये है आपका नाइट्राइट, तो नाइट्राइट को किसमें कन्वर्ट करेगा, नाइट्रेट। ये है सल्फाइट, तो सल्फाइट को किसमें करेगा, सल्फेट। तो ये सब आपको जानना होगा कि कौन सा किसमें कन्वर्ट करेगा। C2O4 रहे तो ये पक्का एक ही जगह कन्वर्ट करता है CO2 में। ये हमने कहा भी था कि आप ये रट जाइए कि C2O4 को कहां कन्वर्ट करेगा, Ki है, आप Ki जानते होंगे। अब सोचिए जरा Ki को या H2O2 को किसमें कन्वर्ट करेगा, कोई ऑक्सीडाइजिंग एजेंट आए तो इन दोनों को किसमें कन्वर्ट करेगा, तो Ki को वो करेगा I2 में। यहाँ क्या है, -1, यहाँ 0, ये क्या हो रहा है, ऑक्सीडाइज। अगर मेंशन नहीं है, और Ki ही नहीं, कोई भी अगर हो, KCl भी हो, कोई भी हो, अगर नहीं दिया है तो आप समझ लीजिए कि वो X2 में ही कन्वर्ट होगा, तो नहीं दिया है तो उसी में होगा। जैसे हमारा H2S है, H2S sulphur में होता है, ये -2 है ना, ये सल्फर में। अगर नहीं दिया है, क्वेश्चन में दिया है कि H2S sulphate में या कहीं और या कुछ भी ऐसा, तब तो बात अलग है। नहीं दिया है तो H2S को आप क्या समझेंगे, सल्फर में। H2O2 किसमें होगा, O2 में।
ठीक है, तो ये कुछ कुछ चीजें अगर आप जान जाएंगे, जैसे मान लीजिए IO3-, ये तो खुद आयोडेट है, तो ये हो जाएगा पर आयोडेट में, ये पर आयोडेट में कन्वर्ट हो जाएगा। कहने का मतलब ये है कि अगर थोड़ा मोड़ा आप जान गए कि कौन सा चीज किस में कन्वर्ट होगा, तो आप रिएक्शन भी बना लेंगे और तब ग्राम इक्विवेलेंट से रिलेटेड क्वेश्चन करने में हम लोग बड़ी सफलता प्राप्त करेंगे। यानी जो टाइट्रेशन वगैरह हम लोग करते हैं, अभी आगे पढ़ेंगे, तो टाइट्रेशन में रिएक्शन ही है, टाइट्रेशन कुछ अलग से थोड़ी है, तो हम लोग आसानी से कर लेंगे। चलिए अपने टॉपिक के मुताबिक हम लोग जा रहे हैं न्यूमेरिकल्स करने, और इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल्स करने से पहले आपको क्या ध्यान देना होगा, ग्राम इक्विवेलेंट का फॉर्मूला वहां जो दिख रहा है gram equivalent equal to W by E, आपको रट जाना होगा, पूरी तरह से रट जाना होगा। तो आइए हम लोग पहले क्वेश्चन से अपनी बात स्टार्ट कर रहे हैं। तो एक क्वेश्चन लिखिए आप लोग, क्वेश्चन लिखिए, how many, अच्छा उस क्वेश्चन के पहले एक और चीज जान लीजिए, अगर KMnO4 के साथ कुछ नहीं दिया हो कि बेसिक है कि एसिडिक है कि न्यूट्रल है, तो उसको एसिडिक ही मानेंगे। ठीक है, तो क्वेश्चन लिखिए, how many moles of acidified KMnO4, how many moles of acidified KMnO4 required to oxidize 20 moles of Ki। तो आइए देखते हैं क्या कह रहा है क्वेश्चन कि कितना KMnO4 लगेगा किससे रिएक्शन करने में, Ki। और Ki कितना है बच्चों, 20 मोल। और KMnO4 का क्या पूछ रहा है, कितना मोल लगेगा, तो इसका मोल बताना है। ठीक है, आइए अब देखते हैं हम लोग इसको कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि KMnO4 Ki ये दोनों में मोल हैं, तीन तीन फॉर्मूले हैं आपके पास, आप कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे तो अच्छा रहेगा, मोल वाला। तो कैसे लगाएंगे, gram equivalent of KMnO4, gram equivalent of KMnO4 equal to gram equivalent of Ki। तो आइए देखते हैं ग्राम इक्विवेलेंट क्या होता है, एन फैक्टर और मोल, और यहां भी एन फैक्टर और मोल, तो 1 1 2 2 कर दे रहे हैं। आइए देखते हैं KMnO4 का एन फैक्टर क्या होगा, जब एसिडिक मीडियम कह रहा है तो 5, हमने बताया था I leave you. और KMnO4 का मोल कितना है हमें निकालना है। Ki का एन फैक्टर क्या होगा, कैसे निकलेगा Ki का एन फैक्टर, तो आपको अभी पता है कि Ki किसमें चेंज होगा, Ki किसमें चेंज होता है, I2 में। तो यहाँ क्या है -1, यहाँ 0, कितने में चेंजिंग 1, कितने एटम 1, n factor 1, और कितना मोल है 20, तो इसलिए n equal to क्या आ जाएगा 4। तो 4 mole KMnO4 are required to oxidize 20 mole of Ki। Clear? ये आया भी हुआ है कभी का क्वेश्चन जी। आइए सेकंड क्वेश्चन करते हैं। सेकंड क्वेश्चन नोट करिए। सेकंड क्वेश्चन कह रहा है कि आपके स्क्रीन पे भी है कि how many ml of 0.2 molar acidified KMnO4 are required to react completely with 60 ml of 0.5 molar FeSO4। तो आइए जरा देखते हैं क्या कह रहा है आपसे। 60 था, 50, चलिए जितना हो 50 ml FeSO4 से रिएक्शन करना है। किसको करना है बच्चों? KMnO4 को। KMnO4 के बारे में क्या कह रहा है? इसके वॉल्यूम को बताइए, ml को बताइए, ओके। और FeSO4 के बारे में क्या कह रहा है? वो 50 ml है, और उसके बारे में क्या कह रहा है? M/2 है, है ना, तो M/2 molarity है। अब यहाँ जरा देखिए, यहाँ मोलरिटी की बात हो रही है तो हम लोग कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे? जहां वॉल्यूम और मोलरिटी या नॉर्मेलिटी है, तो क्या करेंगे हम? N factor, कल का अगर फॉर्मूला आपको याद हो, नॉर्मेलिटी बराबर क्या था? मोलरिटी इंटू एन फैक्टर, याद आ रहा है? तो हम लोग यहाँ क्या कर सकते हैं, N factor into molarity into V equal to N factor molarity into, अब देखिए ml पूछ रहा है तो इसको भी ml में ही है, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, ml के केस में इसको इक्विवेलेंट, ग्राम इक्विवेलेंट ना कह के क्या बोलते हैं, मिलीग्राम इक्विवेलेंट, तब हम लोग मिली बोलते हैं। खैर आइए, अब KMnO4 का एन फैक्टर कितना है बच्चों? 5। KMnO4 की मोलरिटी निकालना है, है ना, इसमें क्या निकालना था? वॉल्यूम ना, और KMnO4 का मोलरिटी नहीं दिया है क्या?
दिया है शायद, और अगर नहीं दिया है तो आप देख लीजिए 0.2 मोलर। ओके, तो ये दिया है कितना 0.2, और वॉल्यूम निकालना है। इसका एन फैक्टर क्या होगा, 2 प्लस में है, कहां जाएगा 3 प्लस में, एन फैक्टर 1, मोलरिटी कितना दिया है 1/2, वॉल्यूम 50, तो ये क्या हो गया 25। तो हमारा V1 क्या हो गया 5 2 जा 1, 1 यानी 25 ml answer. तो ये हो गया 25 ml answer, और बहुत ही आसान क्वेश्चन है, है ना। चलिए एक और क्वेश्चन करते हैं, नोट करिए। ये क्वेश्चन जो है, ठीक है, क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन कह रहा है कि एल्युमिनियम सल्फेट है और बेरियम क्लोराइड है, और उससे बन रहा है बेरियम सल्फेट और एल्युमिनियम क्लोराइड। क्या है, एल्युमिनियम सल्फेट और बेरियम क्लोराइड, बेरियम क्लोराइड, और इससे क्या बन रहा है, एल्युमिनियम क्लोराइड और बेरियम सल्फेट। ये अब आपसे क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन आपसे कह रहा है ये है 300 ml 0.1 molar, और इसके बारे में कह रहा है कि ये 500 0.5 मोलर। ओके, अब कह रहा है कि BaSO4 का वेट बताइए, BaSO4 का वेट बताइए। अब इसको कैसे करेंगे, सोचिए जरा कैसे कर सकते हैं इसको। हम क्या करेंगे, ग्राम इक्विवेलेंट, थोड़ा ध्यान से देखिएगा हर क्वेश्चन। यहां देखिए, यहां ग्राम इक्विवेलेंट कैसे निकाल सकते हैं हम, ml और मोलरिटी दिया है तो ग्राम इक्विवेलेंट का कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे, NV वाला। तो आइए, एन फैक्टर कितना होगा, इसका एन फैक्टर कितना होगा, एल्युमिनियम पे कितना चार्ज होता है 3, और 2 एल्युमिनियम है कितना होगा 6, तो 6 इंटू ml है मिलीग्राम इक्विवेलेंट इंटू 0.1, तो ये कितना आ गया 180। ओके, तो ये कितना आ गया 180। अच्छा, अब ये देखते हैं इसका कितना होगा 2, क्या एन फैक्टर, और इंटू 500 इंटू 0.5 है ना, ये हो गया 1000 और ये 5000 यानी 500, क्या है मिलीग्राम इक्विवेलेंट। अब ये ना कि इसको देखें और तुरंत बता दें कितना, नहीं, इसका इतना इसका इतना, दोनों के बराबर ग्राम इक्विवेलेंट ही तो रिएक्शन करेंगे। तो ग्राम इक्विवेलेंट कितना है 180, यही है लिमिटिंग रीजेंट, और लिमिटिंग रीजेंट डिटरमाइन की कितना प्रोडक्ट बनेगा, तो इसका भी कितना बनेगा 180, क्या है मिलीग्राम इक्विवेलेंट, मिली। तो हमें वेट निकालना है अगर मिलीग्राम इक्विवेलेंट, तो कैसे निकालेंगे? तो हमें वहां फॉर्मूला पता है कि मिलीग्राम इक्विवेलेंट अगर निकालना है जो भी, तो एन एन करेंगे, एन फैक्टर और एन। तो एन फैक्टर BaSO4 का क्या होगा? 2, तो BaSO4 का एन फैक्टर 2, और मोल मिलीग्राम इक्विवेलेंट 180, मोल नहीं पता क्योंकि मोल निकाल लेंगे तो फिर हम या मोल की जगह पे W रख सकते हैं। चलिए अभी मोल निकालते हैं, तो हमारा ये क्या निकलेगा? मिली मोल। तो मिली मोल कितना होगा? 90 मिली, ध्यान रहे बहुत बच्चे तुरंत वहीं करके जो है छोड़ देंगे। तो मिली मोल, तो हम मोल कैसे निकालेंगे? 90 into 10 to the power -3, ये हो गया मोल, ये मिली था, मिली, ये मोल। अब मोल पता चल गया तो क्या W नहीं निकाल लेंगे? आपको पता है W by molar mass, तो क्या होगा? 90 into 10 to the power -3 और इंटू मोलर मास। तो बेरियम सल्फेट का जो भी मोलर मास होगा आप उससे मल्टीप्लाई कर देंगे, शायद 233 होता है, तो आप मल्टीप्लाई कर देंगे, ये हो जाएगा 123.09 और ये इतना 2 3, आप कर लीजिएगा जो भी आए, 20 ग्राम के आसपास लग रहा है, है ना, 21 20 ग्राम, ये कंसर्न नहीं है, आप लोग लिख लीजिएगा जो है। तो ये क्वेश्चन कर लीजिएगा, ठीक है। एक और क्वेश्चन करते हैं, एक और क्वेश्चन इसको मिटा दें। तो आप अपने स्क्रीन पे देखिए क्वेश्चन दिख रहा है। How many ml of 0.1 molar of calcium hydroxide should be added in 300 ml of 0.2 molar H2SO4 solution for complete neutralization? For complete neutralization. तो देखिए इस क्वेश्चन के लिए क्या करेंगे हम, फिर वही करेंगे कि milli equivalent of calcium hydroxide बराबर मिली इक्विवेलेंट ऑफ H2। देखिए यही सब टाइट्रेशन भी होता है H2SO4। अब आपको क्या कह रहा है जरा देखिए, क्वेश्चन में क्या कह रहा है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के बारे में क्या क्या दिया है जरा देखिए। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का एन फैक्टर 2, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का वॉल्यूम <laughs> नहीं पता, कौन सा फॉर्मूला लगा रहा है ये, इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं NMV, है ना।
तो और वॉल्यूम नहीं पता, और इसका एन फैक्टर 2, और क्या दिया है, इसका दिया है मोलरिटी 0.1 मोलर है। अब आ जाइए जरा H2SO4 के बारे में देख लें। H2SO4 का क्या दिया हुआ है, आप एन फैक्टर तो जानते ही हैं, इसमें कोई दिक्कत ही नहीं है, और 0.2 और 300। तो बस आपको इसको सॉल्व कर देना है और आ जाएगा, 2 से 2 को कैंसिल कर दे रहे हैं और ये पॉइंट से पॉइंट, आंसर आ गया 600 ml। ठीक है, एक और क्वेश्चन कर लेते हैं, बाकी हम लोग कल करेंगे दूसरे क्लास में। एक लास्ट क्वेश्चन और कर लेते हैं, नोट करिए, आपके बोर्ड पे है नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा, इसको इरेज कर दें, ओके भाई, इसको इरेज कर दिए। अब क्वेश्चन चलिए, क्वेश्चन क्या कह रहा है, how many moles of calcium hydroxide should be added in the mixture of 2 mole of each of H2C2O4 and NaHC2O4 for complete neutralization। अब जरा देखिए क्या कह रहा है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है और किससे रिएक्शन कर रहा है, H2C2O4 और NaHC2O4। अब आप देखिए, क्या NaHC2O4 और H2C2O4 reaction करेगा आपस में? नहीं करेगा, ये दोनों से करेगा। बस अभी यही एग्जांपल हमने दिया था, और ये दोनों आपस में नहीं करेंगे। ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे इसके लिए, इस क्वेश्चन के लिए कैसे सॉल्व करेंगे, हम लोग कहेंगे इक्विवेलेंट ऑफ कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बराबर equivalent of H2C2O4 plus equivalent of NaHC2O4। अब आपको क्या क्या दिया है जरा देखिए। आपको कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के बारे में क्या कह रहा है कि कितना कैल्शियम हाइड्रोक्साइड लेंगे, कितना मोल। तो चलिए एन फैक्टर 2, मोल नहीं पता। अब आ जाते हैं H2C2O4 के बारे में। तो H2C2O4 के बारे में एन फैक्टर 2, देखिए यहां ये नहीं कि सर 2 कार्बन भी है, 2 H भी है, तो 4 नहीं, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कुछ नहीं है यहाँ, यहाँ केवल बेस है, तो ये एसिडिटी कॉज करेगा और एसिडिटी के लिए 2 ही लिखेंगे, तो 2, ठीक है, 2। और मोल दिया है क्या इसका, हाँ सर दिया है ना कि 2 मोल ईच दोनों का लेंगे, और इसका बालक लोग 1 और इसका भी 2 मोल लिए, तो n equal to क्या आ गया, ऐसे आ गया ना कितना 3, तो n equal to आ गया आपका 3 मोल। ठीक है बच्चों, तो अभी हम लोग इसको कंटिन्यू करेंगे, टाइट्रेशन पढ़ेंगे। तब तक के लिए thank you. आप लोग इसको खूब बढ़िया से कोशिश करिए, ये बेसिक लेवल का क्वेश्चन था, फिर हम लोग इस पे आगे वाले उस पे करेंगे। Thank you.